और मैं तुमको एक बात गांधी जी के बारे में कहूंगा कि जब जब दुनिया गांधी के सिध्धान्त से दूर जाती है विनाश की और बढ़ती है गांधी जी को बैरिश्टर बने अच्छे वकील बने और बाद में उन्होंने अपने द्रिड निश्चे के साथ जब अधी जी 39.6% नंबर पर नहीं रुके तुमारा नंबर तो उनसे अच्छा आया है पूरे अफरिका में तुम एक आदमी को जानते हो किसको नेलसन मंडेला नेलसन मंडेला के गुरू जी कौन तुम अपने दिमाग में अपना एक सीमा बना रहे हो अगर तुमारे दिमाग म नहीं सीमा है तो फिर उस सीमा का तो कुछ उपाए नहीं हो पाएगा यह एक बच्चा एक युवा आप पहचान रहे हैं इनको कौन है mathematician नहीं है उनसे बहुत महान दुनिया इनको बहुत महान मानती है यह आइंस्टाइन तो बिल्कुल नहीं है आप लोग को यह Newton दिख रहे हैं yes he is father of nation महात्मा गांधी गांधी जी है और गांधी वो महापुरुष वो महामानव जिसको दुनिया ने माना और मैं तुमको एक बात गांधी जी के बारे में कहूंगा कि जब जब दुनिया गांधी के सिध्धांत से दूर जाती है विनाश की और बढ़ती है जो प्रेम का मार्ग है जो सत्य का मार्ग है जो अहिंसा का मार्ग है जो भाईचारा का मार्ग है जो वैश्विक सही सुनता और वैश्विक एक वसुदैव कटमुकम का रास्ता है उ उसका विकास, जो समता का सिद्धांत गांधी चाहते थे, पूरी दुनिया का विकास उसी में नहीं थे, तो ये दुनिया को एक महापुरुष मिला, और गांधी जी को बैरिष्टर बने, अच्छे वकील बने, और बाद में उन्होंने अपने द्रिड निश्चे के साथ पू अप्टर क्लोज, नहीं था, जब गांधी जी 39.6% नमबर पे नहीं रुके, तुम्हारा नमबर तो उनसे अच्छा आया है, यह सुड़नो, तो तुम तो दिमाग से हटाई दो, कि तुम छोटा मोटा यह आदमी बन सकते हो, बहुत लोग के दिमाग में है, सर, 60% आया है, 58 परसंट आया है, 52% नमबर आया है, अब 52% में हम जीवन में क्या कर पाएंगे, अले बाबा, महात्मा गांधी जितना कर लिये, तुमको उतना करना है क्या, हाँ, तुम दुनिया के 10 बड़े अरभपती का नाम नहीं बता सकते हो, पूरी दुनिया गांधी जी को जानती है, तुम दुनिया के जिस देश में जाओगे, बोलो को इंडिया से, तो बोले गांधी कंट्री, मतलब तुमको अफरिका में किसी का नाम पता हो, नेलसन मंडिला का नाम पता होगा, पूरे अफरिका में तुम एक आदमी को जानते हो, किसको, नेलसन मंडिला, नेलसन मंडिला नहीं, उनकी कहानी रुकी, नहीं, तो तुम्हारी कहानी कैसे रुक सकती है, है ना, दिमाग में तुम्हारे क्लियर होना चाहिए, कि जीवन में बड़ा हासिल करना है, और बड़ा हासिल करना संभव है, है ना, तुमको अपने मानसिक बाधाओं से, मुझो पुदार सर बोले कि सीमा तुम अपने दिमाग में अपना एक सीमा बना रहे हो अगर तुम्हारे दिमाग में ही सीमा है तो फिर उस सीमा का तो कुछ उपाई नहीं हो पाएगा तुम्हारा अपना खुद का एक बॉर्डर तुमने बना लिया